Hello guys, this is Ritu and welcome to teaching and learning. So guys, आज की इस वीडियो में हम ccsu university की अभी की जो latest update है उसके बारे में बात करेंगे। ccsu university की तरफ से अभी अभी एक नोटिस रिलीज़ किया गया है जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है। सो वीडियो को फुल और लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो आप सबको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले जिन्होंने अभी तक नहीं किया है, साथ ही बेल आइकन को भी हिट कर ले जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे। तो चलेगा इस फिर आज की वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस ccsu university की तरफ से अभी अभी ये नोटिस रिलीज किया गया है और ये नोटिस आप लोगों के ओड सेमेस्टर के एग्जामिनेशन फॉर्म से रिलेटेड है। आप लोगों के ओड सेमेस्टर के एग्जामिनेशन फॉर्म आ चुके हैं। देखिए गाइस, यहाँ पर ये जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो UG PG दोनों के ही ओड सेमेस्टर के आए हैं, जो एग्जाम दिसंबर 2021 में होने थे, लेकिन अब वो आपके जनवरी या फरवरी में कराए जाएंगे। और ये जो एग्जामिनेशन फॉर्म है ओड सेमेस्टर के, वो ट्रेडिशनल और प्रोफेशनल दोनों ही कोर्सेज के लिए हैं, UG PG के ओड सेमेस्टर के लिए। लेकिन गाइज यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये है कि जिन स्टूडेंट के एडमिशन अभी न्यू education पॉलिसी के तहत हुए हैं उनको ये एग्जामिनेशन फॉर्म फिल नहीं करने हैं। मतलब कि जो स्टूडेंट अभी ट्रेडिशनल और प्रोफेशनल कोर्स में UG PG के फर्स्ट सेमेस्टर में हैं उन बच्चों को ये एग्जामिनेशन फॉर्म फिल नहीं करने हैं। फर्स्ट सेमेस्टर को छोड़कर बाकी सारे जितने भी सेमेस्टर हैं, जैसे कि थर्ड हो गया, फाइव हो गया, सेवन हो गया, नाइन हो गया, उन सभी को इन एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल करना है। ठीक है, UG PG दोनों की यहाँ पर बात हो रही है और ये दो वेबसाइट आप लोगों को दी गई है। इन दोनों वेबसाइट पर जाकर आप अपने एग्जाम के फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो गाइज ये जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो कल से फिल होना स्टार्ट होंगे, यानी कि 31 तारीख से फिल होना स्टार्ट होंगे। 10 तारीख तक आप ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं और फीस भी सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद 13 जनवरी तक आप लोगों को अपने फॉर्म को कॉलेज में जाके वेरीफाई कराना है और सबमिट करना है अपने फॉर्म को कॉलेज में। आप लोगों के पास बहुत कम टाइम है गाइज। गाइज आप लोगों के पास केवल 14 डेज हैं। 14 डेज के अंदर आप लोगों को अपने एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल करके कॉलेज में सबमिट कर देना है। इसके बाद आप लोगों को कोई और मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि इस बार क्या है कि एग्जाम जो है बहुत ज़्यादा डिले हो गए हैं, तो यूनिवर्सिटी की तरफ से इस बार फॉर्म बार-बार आपके फिल नहीं कराए जाएंगे। तो जैसे ही वेबसाइट ठीक चले आप अपने एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल करके टाइम से अपने फॉर्म को कॉलेज में सबमिट कर दीजिएगा। तो गाइज आज की यही बड़ी अपडेट थी ccsu university की तरफ से। अब आज की इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। सो तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।